खम्मागढ़ी मित्रों, this is Puru JANUTHARIA. We was completing class ninth science NCERT chapter number two. Chapter का नाम है is matter around us pure, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं? ठीक है, तो इसमें हमने यहाँ तक कोलोइड के गुणधर्म तक चर्चा कर ली थी। आज अपन उससे आगे चर्चा करेंगे भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन, ठीक है, और उससे आगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पिछले अध्याय में हमने पदार्थ के भौतिक गुणों के बारे में अध्ययन किया। हाँ बिल्कुल अध्ययन किया भाई, तीन तरह की स्टेजेस होती है उनकी, सॉलिड, लिक्विड, गैस, ठीक है। उनके बीच में कितना स्पेस पाया जाता है, किसकी शेप एंड साइज फिक्स होती है, किसकी नहीं फिक्स होती है, ठीक है, किसका आयतन फिक्स होता है, किसका आयतन फिक्स नहीं होता है, ठीक है। उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स पाया जाता है, तो किसमें ज़्यादा अट्रैक्शन फोर्स होता है, किसमें कम अट्रैक्शन फोर्स होता है, कौन सा टेम्परेचर की वजह से उनकी अवस्था परिवर्तित की जा सकती है, किन की प्रेशर की वजह से उनकी अवस्था परिवर्तित की जा सकती है, वाष्पीकरण क्या होता है, ये वो हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था, ठीक है, पिछले चैप्टर में। चलिए आगे देखते हैं। ऐसे गुण जिनका हम अवलोकन एवं वर्णन कर सकते हैं, ठीक है, जैसे कि रंग, ठीक है, कठोरता, दृढ़ता, बहाव, घनत्व, द्रवणांक, क्वथनांक इत्यादि को भौतिक गुण कहा जाता है, ठीक है। भौतिक गुण मतलब जिन्हें हम देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, ठीक है, या फिर हम उनको अवलोकन द्वारा वर्णन कर सकते हैं, ठीक है। अवस्थाओं का अंतर रूपांतरण, एक दूसरे में परिवर्तन, ठोस, द्रव, गैस, एक भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि ये परिवर्तन पदार्थों के संगठन में बिना परिवर्तन किए होते हैं। भाई सीधी सी बात है, जैसे कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे क्या थी, पानी क्या था, बर्फ था ये, ठीक है। जीरो डिग्री सेल्सियस से जैसे ऊपर टेम्परेचर गया, ठीक है, जीरो डिग्री सेल्सियस या फिर और उससे ऊपर जैसे ही टेम्परेचर जाता है तो वो लिक्विड में चेंज हो जाता है। लिक्विड का मतलब क्या हुआ, वो जो पास पास पार्टिकल थे वो दूर हो गए, बस पार्टिकल दूर हो गए। इसका मतलब ये थोड़ी है एच टू जो पार्टिकल है वो सी टू हो गया, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज के द्वारा हम उसकी अवस्था परिवर्तित कर सकते हैं। हंड्रेड डिग्री सेल्सियस कर दिया तो ये गैस में बदल जाएगा, ठीक है, तो वाटर वेपर हो गया। तो इस तरीके से हम इसकी अवस्थाएँ परिवर्तित कर सकते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज के द्वारा, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं अपन, एक मिनट, है ना। यद्यपि बर्फ, जल और बाष्प अलग अलग दिखते हैं और ये भिन्न भिन्न भौतिक गुणों को दर्शाते हैं, बिल्कुल सही बात है भाई। ठोस का अलग, ठोस का इन द सेंस, बर्फ का जो है वो अलग भौतिक गुण होते हैं और क्या बोलते हैं, जल के अलग होते हैं और बाष्प के अलग। बाष्प को हम पी नहीं सकते, ठीक है ना, हम ठोस को पी सकते हैं। पीने के लिए हमें लिक्विड फॉर्म चाहिए। जो बर्फ होती है वो ठंडा होता है और जो बाष्प होती है वो गर्म होती है, ठीक है। लेकिन ये रासायनिक रूप से समान होते हैं, बिल्कुल सही बात है। इन सभी का फॉर्मूला जो होता है वो एच टू ओ, हाइड्रोजन, ठीक है, और ऑक्सीजन के मिक्सचर से मिलकर बना होता है, ये इनका फॉर्मूला होता है। तो केमिकल फॉर्मूला सेम होता है। जल तथा खाना पकाने वाले तेल दोनों द्रव हैं, ठीक है, जल भी द्रव है, लेकिन खाना पकाने वाला तेल भी जो है वो द्रव है। लेकिन इनके रासायनिक गुणधर्म बिल्कुल भिन्न है। बिल्कुल सही बात है भाई, तेल अलग होता है, पानी अलग होता है, ठीक है। तेल चिकना होता है, पानी चिकना नहीं होता। तेल का कलर मतलब हो सकता है, होता है, ठीक है। सरसों का तेल जो होता है ब्राउनिश कलर का, ठीक है, येलोइश टाइप का, और वाटर जो होता है वो विदाउट कलर होता है, एक्सेट्रा। काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज होती है, केमिकल प्रॉपर्टीज अलग, लिक्विड है ना। भौतिक प्रॉपर्टी सेम बोल सकते हैं कि दोनों लिक्विड है, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टीज बिल्कुल भी सेम नहीं है, ठीक है। इनकी गंध, ठीक है, स्मेल, ज्वलनशीलता, ठीक है, में अंतर है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। गंध और ज्वलनशीलता में अंतर है। हम जानते हैं कि तेल हवा में जलता है, बिल्कुल सही बात है, तेल हवा में जलता है, जबकि जल आग को बुझाती है, ठीक है। इन, आप सभी को इन सब प्रॉपर्टीज के बारे में पता है, ठीक है। भाई आग बुझाने के लिए जल का उपयोग होता है, बाकी गैसेस वगैरह का उपयोग होता है वो अलग बात है। तेल का यह रासायनिक गुण जल से इसे अलग करता है, ठीक है। जलना एक रासायनिक परिवर्तन है, बिल्कुल सही बात है भाई, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी चेंज हो जाएँगी। जिस चीज़ के द्वारा उसकी केमिकल प्रॉपर्टी चेंज हो रही है वो केमिकल चेंजेज होते हैं वो, ठीक है। जलने की प्रक्रिया में एक पदार्थ दूसरे से क्रिया करके अपने रासायनिक संगठन में परिवर्तित कर लेता है, ठीक है। जलने की प्रक्रिया में एक पदार्थ से एक पदार्थ दूसरे से क्रिया करके क्या करेगा, रासायनिक संगठन में परिवर्तित कर लेगा, ठीक है। फिर दोबारा उस कंडीशन में नहीं आएगा वो। भाई एक बार तेल जल गया तो इसका लिए थोड़ी वो प्योर तेल की तरह हो जाएगा फिर से, नहीं, एक बार वो चेंज हो गया तो हो गया, वो केमिकल चेंजेज हो गए उसमें, अब उसके बाद उसे दोबारा से रिट्रीव नहीं कर सकते। रासायनिक परिवर्तन पदार्थ के रासायनिक गुणधर्मों में परिवर्तन लाता है, सही बात है। हम नया पदार्थ पाते हैं, बिल्कुल सही बात है, नया पदार्थ मिलेगा हमको, ठीक है। रासायनिक परिवर्तन को रासायनिक प्रतिक्रिया भी कहा जाता है, ठीक है, इसको रासायनिक प्रतिक्रिया भी कहा जाता है। मोमबत्ती के जलने की प्रक्रिया में भौतिक एवं रासायनिक दोनों परिवर्तन होते हैं, ठीक है। मोमबत्ती जब जलेगी तो उसमें भौतिक और रासायनिक परिवर्तित परिवर्तन दोनों होते हैं। जो उसकी वो होती है रुई या फिर उसमें जो धागा होता है वो जलता जाता जलता जाता जलता जाता जल जल गया वो, ठीक है। मोम जो होती है वो पिघलती है, मान रहे हैं मोम पिघल गई, नीचे पिघल गई, ठीक है, लेकिन उसको फिर से जला सकते हैं, भौतिक परिवर्तन हो रहा है, ठीक है। क्या आप इनकी पहचान कर सकते हैं? बिल्कुल ठीक है। शुद्ध पदार्थों के क्या प्रकार हैं? पदार्थों को उनके रासायनिक संगठन के आधार पर तत्वों या यौगिकों में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे तत्व की। रॉबर्ट बॉयल पहले वैज्ञानिक थे, ठीक है, जिन्होंने सन 1661 में सर्वप्रथम तत्व शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। 1661 में रॉबर्ट बॉयल या बॉयल, ठीक है, बॉयल 1661 में फर्स्ट टाइम इन्होंने तत्व शब्द का उपयोग किया था। फ्रांस के केमिस्ट थे एंटोनी लॉरेंट लेवोजियर, ठीक है, तो लेवोजियर जो थे उन्होंने 1743 से सत्रह सौ चौरानवे तक ये जिए थे, जो भी है ना, ने सबसे पहले तत्व की परिभाषा को प्रयोग द्वारा प्रतिपादित किया। ठीक है, तो जो तत्व शब्द है वो दिया किसने? रॉबर्ट बॉयल ने। ठीक है, लेवोजियर ने इसका क्या किया? प्रतिपादित किया था प्रयोग के द्वारा। उनके अनुसार तत्व पदार्थ का वह मूल रूप है जिसे रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा अन्य सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जा सकता। फॉर एग्जाम्पल क्या बोले वो? उनके अनुसार, सॉरी एटम नॉट मॉलिक्यूल, ठीक है, एटम, एटम इनके अनुसार क्या थे? तत्व थे। ठीक है, इसको और ज़्यादा डिवाइड नहीं कर सकते, जैसे हाइड्रोजन है, इसको और ज़्यादा डिवाइड नहीं कर सकते। अब आप ये बोलोगे कि इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन वो अलग बात है, ठीक है, वो सभी में ही पाया जा रहा है, पर एक प्रॉपर्टी जो होती है ये एटम की प्रॉपर्टी तो इसकी है ना, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन हाइड्रोजन उसकी न्यूट्रॉन की प्रॉपर्टी थोड़ी होती है, वो तो चार्ज पार्टिकल्स हैं, ठीक है, न्यूट्रल चार्ज पार्टिकल्स हैं वो। तत्वों को साधारणतः धातु, अधातु और उपधातु में वर्गीकृत किया जा सकता है। ठीक है, आगे अपन चर्चा करेंगे इसके बारे में, धातु क्या होता है, उपधातु क्या होता है और अधातु क्या होता है। ठीक है, धातुएँ प्राय दिए हुए निम्न गुणधर्मों में से सभी को या कुछ को प्रदर्शित करती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं धातु कौन-कौन से गुण प्रदर्शित करती है। तो धातु गुण प्रदर्शित करेगी, अरे कहाँ भाग रहा है ये, ये चमकीली होती है। ठीक है, धातु कैसी होती है? चमकीली। ठीक है, चांदी जैसी सफेद या सोने की तरह पीले रंग की होती है। ठीक है, चांदी जैसी सफेद या सोने की तरह पीले रंग की होती है। अब सभी नहीं होते, आप बोलोगे आयरन तो नहीं होता ऐसा, ठीक है, तो सभी नहीं, काफ़ी गुण फॉलो करते हैं इनमें से और काफ़ी नहीं करते। ठीक है, ताप तथा विद्युत की सुचालक होती है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, एक्सेप्शन तो मिलते हैं, लेकिन ताप और विद्युत की सुचालक होती है। ये तन्य होते हैं बिल्कुल, इनको चद्दर में भाई लोहे को, लोहे के रॉड भी बनाए बनाए जा सकते हैं, लोहे की चद्दर भी बनाई जा सकती है, लोहे की कुछ भी बनाया जा सकता है। तो तन्य होते हैं, हथियार बनते हैं। ठीक है, तो ये तन्य होती है, इनको तार के रूप में भी खींचा जा सकता है, बिल्कुल सही बात है। सोने का जो एक तार, एक थोड़े से सोने से बहुत लंबा तार, दो किलोमीटर तक का, एक ग्राम या टेन ग्राम से है ना, आई थिंक टेन ग्राम से, मुझे उतना याद नहीं आ रहा प्रॉपर, इतना लंबा तक दो किलोमीटर तक लंबा खींचा जा सकता है। हाँ टेन ग्राम ही होगा आई थिंक, है ना, एक ग्राम तो बहुत कम हो जाएगा। ये आघात वर्ध होते हैं, बिल्कुल सही बात है। ये बजन मतलब आघात मतलब चोट सह सकते हैं, ये चोट सहेंगे जब तो पतले होंगे ना, चोट ही नहीं सहेंगे तो कहाँ से पतले होंगे। इनको पीट कर महीन चादरों में डाला जा सकता है, बिल्कुल सही बात है। ये प्रतिध्वनिपूर्ण होते हैं, ठीक है, जैसे हम लोहे पे कोई चीज़ मारते हैं तो वो आवाज़ करता है टन ऐसे, या फिर कोई भी जो भी है ना। सोना, चांदी, तांबा, लोहा, सोडियम, पोटेशियम इत्यादि धातु के उदाहरण है। ठीक है, पारा धातु है लेकिन फिर भी ये कमरे के तापमान पर द्रव होता है। ठीक है, पारा जो होता है वो धातु है लेकिन ये कमरे के तापमान पर क्या होता है, द्रव में होता है। अधातुएँ दिए हुए निम्न गुणधर्मों में से प्राय कुछ को या सभी को प्रदर्शित करती हैं। तो कौन कौन से? ये विभिन्न रंग की होती है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। अधातु जो होती है विभिन्न रंगों की होती है। ताप और विद्युत की कुचालक होती है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, एक्सेप्शन अलग बात है। ये चमकीली होती हैं, ठीक है, प्रतिध्वनिपूर्ण और आघातवर्धीय नहीं होती हैं, ठीक है।
तो ये क्या होंगी, ये चमकीली नहीं होंगी, आवाज़ नहीं करेंगी और आघात वर्धने नहीं होंगी। भाई आघात वर्धने नहीं होंगी, जैसे हम इन पे चोट मारेंगे तो क्या होगा, ये भंगुर हो जाएंगी, टूट जाएंगी, ठीक है, अपने पार्टिकल्स में अलग हो जाएंगी, टूट जाएंगी। तो ये चोट को नहीं सहन कर सकती, आवाज़ नहीं करती, ठीक है, आवाज़ नहीं करती और चमकीली नहीं होती, नॉन साइनेबल। मतलब ये समझ लो अब धातु और अधातु एक दूसरे के विपरीत होते हैं, बस ये समझ लो, बस बात खत्म यही है ना। धातु विद्युत का सुचालक है, अधातु को चालक है, ठीक है। और ये सफ़ेद पीले या मोस्टली मतलब बहुत कम कलरों में, ठीक है, ये काफ़ी सारे कलरों की होती है। धातु चमकीले होते हैं, ये चमकीले नहीं होते। धातु प्रतिध्वनिपूर्ण होते हैं, ये प्रतिध्वनिपूर्ण नहीं होते। धातु आघातवर्धनी होते हैं, ये आघातवर्धनी नहीं होते, ठीक है। Hydrogen, oxygen, iodine, carbon, coal को कोयला वगैरह। भाई कोयले को आप चोट मारोगे तो क्या होगा, वो बिखर जाएगा ना। अब ऐसा थोड़ी उसे चद्दर बदल दोगे, नहीं। ब्रोमीन हो गया, क्लोरीन हो गया, एक्सेट्रा अधातुओं के उदाहरण हैं। कुछ तत्व धातु और अधातु के बीच के गुणों को प्रदर्शित करते हैं, उनको क्या कहा जाता है, मेटलॉइड या फिर उपधातु कहा जाता है, ठीक है। जो धातु और अधातु दोनों के बीच का मतलब मिलता जुलता गुण प्रदर्शित करेंगे उनको क्या कहा जाएगा, उपधातु या मेटलॉइड। फॉर एग्जाम्पल हो गया बोरॉन, ठीक है, सिलिकॉन, जर्मेनियम एक्सेट्रा, ठीक है। अभी तक ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी है, सौ से अधिक है, ठीक है, जिनमें से 92 कितने हैं प्राकृतिक, बाकी के जितने भी हैं वो मैन मेड है, ठीक है। सौ से ज़्यादा अपने पास ज्ञात तत्वों की संख्या है, जिनमें से करीबन 92 जो है वो प्राकृतिक हैं, ठीक है, संश्लेषित नहीं है, और उससे ऊपर जितने भी हैं वो संश्लेषित हैं, ठीक है, या मानव निर्मित है, मैन मेड है। अधिकतर तत्व जो है वो ठोस है, ठीक है, मोस्टली जो है वो ठोस है। ग्यारह तत्व जो है वो कमरे के तापमान पर जो होते हैं वो गैस होते हैं, ठीक है। आपको ये अच्छे से देख लेना, एकदम बिल्कुल ये समझ लो नोट में दे रखा उन्होंने, ठीक है, बहुत अच्छे से, ठीक है। सबसे पहले क्या है, सौ से अधिक तत्व हैं जिनमें से 92 कितने हैं नेचुरल, बाकी कितने मैन मेड है। मोस्टली जो है वो सॉलिड है, ठीक है। ग्यारह जो है वो गैस है। दो तत्व पारा और ब्रोमीन जो है वो कमरे के तापमान पर क्या है, लिक्विड। तो टू कितने हैं लिक्विड, तो दो हैं वो लिक्विड हो गए। गैलियम और सीजियम तत्व कमरे के तापमान 303 केल्विन से कुछ अधिक तापमान पर द्रव अवस्था ले लेते हैं, ठीक है। गैलियम और सीजियम जो हैं वो कमरे के तापमान तक तो लिक्विड नहीं है, लेकिन कमरे के तापमान से थोड़ा बहुत ऊपर ही जैसी जाएंगे तो वो लिक्विड फॉर्म ले लेंगे अपनी, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं अपन यौगिक की। एक यौगिक वह पदार्थ है जो कि दो या दो से अधिक तत्वों के नियत अनुपात में रासायनिक तौर पर संयोजन से बना है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल वाटर, एच टू ओ, ठीक है। तो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन इनके परस्पर संयोजन से जो है वाटर मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं, ठीक है, पानी बन रहा है। तो दो या दो से अधिक तत्वों के नियत अनुपात, नियत अनुपात मतलब हमेशा ऑक्सीजन का एक भाग रहेगा और हाइड्रोजन के दो भाग रहेंगे पानी में, हमेशा, इसको चेंज नहीं किया जा सकता, ठीक है। आप बोलो कि हम ऑक्सीजन के दो पार्ट लेते हैं, हाइड्रोजन का एक पार्ट, ऐसा नहीं है ना। तो हाँ ठीक है, जब दो या दो से अधिक तत्व आपस में मिलते हैं तो हम क्या पाते हैं, क्रियाकलाप देख लेते हैं। चलो इसके लिए अपन, ठीक है, कक्षा को दो समूह में विभक्त करें, दोनों समूहों को 50 ग्राम लोहे का चूर्ण और 3 ग्राम सल्फर एक चीनी मिट्टी की प्याली में दें, ठीक है। क्लास को हमने दो क्लास में दो भागों में डिवाइडेड किया, उनको दोनों समूह को क्या दिया, 50 ग्राम लोहे का चूर्ण और 3 ग्राम सल्फर। लोहे के चूर्ण और सल्फर पाउडर को पीस कर मिलाएँ ग्रुप ए को। ग्रुप बी को क्या करना है, लोहे के चूर्ण और सल्फर पाउडर को पीस कर मिलाएँ, मिश्रण को तीव्र ताप पर लाल होने तक गर्म करें। अब ज्वाला को हटा दें तथा मिश्रण को ठंडा होने दें, ठीक है। भाई ग्रुप ए ने क्या किया, ओनली जो चूर्ण था, लोहे का चूर्ण और सल्फर का चूर्ण, उन दोनों को सिर्फ मिक्स किया। लेकिन ग्रुप बी, ग्रुप बी ने क्या किया, उनको मिक्स भी किया, उनको तीव्र ताप पर लाल होने तक उन्होंने जलाया उसे, ठीक है। फिर उसके बाद उसको मतलब आग को हटा लिया और उसे ठंडा होने दिया मिश्रण को, ठीक है। प्राप्त सामग्री में चुंबकीय गुण की जाँच करें। सामग्री के निकट एक चुंबक को लाएँ, जाँच करें कि क्या सामग्री चुंबक की ओर आकर्षित होती है। दोनों समूह द्वारा प्राप्त सामग्री के रंग और बनावट की तुलना करें। भाई रंग और बनावट भी अलग होगा ना, हमने उसको जलाया है। प्राप्त सामग्री के एक भाग में कार्बन डाइसल्फाइड मिलाएँ, मिश्रण अच्छी तरह मिलाएँ और छान लें, ठीक है। प्राप्त पदार्थ के दूसरे भाग में तनु सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है, या तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को मिलाएँ। इस क्रियाकलाप के लिए अध्यापक का निर्देशन आवश्यक है, ठीक है। It can be dangerous to you, okay. इस क्रियाकलाप को लोहा तथा सल्फर तत्वों के साथ अलग-अलग दोहराएं, अवलोकनों को नोट करें, ठीक है। तो क्या दोनों समूह द्वारा प्राप्त सामग्री दिखने में समान है? बिल्कुल नहीं। किस समूह द्वारा प्राप्त सामग्री में चुंबकीय गुण विद्यमान है? तो पहले वाले में ना, दूसरा वाला तो जल गया तो चुंबकीय गुण उसके नष्ट हो जाएँगे ना। क्या प्राप्त सामग्री के घटकों को हम पृथक करने में सक्षम है? क्या तनु सल्फ्यूरिक अम्ल या तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल सामग्री पर डालने से दोनों को गैस प्राप्त होती है? क्या दोनों स्थितियों में प्राप्त गैस की गंध समान है या अलग-अलग है? तो चलिए, समूह वन द्वारा जो प्राप्त गैस है वो हाइड्रोजन गैस है, ठीक है। समूह वन द्वारा जो हमें गैस प्राप्त हुई है वो हाइड्रोजन गैस प्राप्त हुई है हमें, ठीक है। ये रंगीन होती है, गंधहीन होती है और ज्वलनशील होती है। भाई हाइड्रोजन गैस ज्वलनशील होगी ना। इसकी ज्वलनशीलता की जाँच कक्षा में ना करें, ठीक है। हाइड्रोजन बम का आपने नाम सुना होगा, काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोइटिव होता है ये, ठीक है। तो हाइड्रोजन काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लोटिव होता है। समूह सेकंड द्वारा प्राप्त गैस कौन सी थी? Hydrogen sulphide.
यह रंगहीन गैस है और इसकी गंध सड़े हुए अंडे जैसी, वही सल्फर है ना, तो सड़े हुए अंडे जैसी इसमें स्मेल आती है। आपने पाया कि दोनों समूहों द्वारा प्राप्त पदार्थ भिन्न गुणों को दर्शाते हैं, यद्यपि प्रारंभ में दिए गए पदार्थ समान थे। बिल्कुल सही बात है भाई, लोहे का चूर्ण और सल्फर दोनों दिए गए, दोनों समान थे, ठीक है। फिर हमने क्या किया, एक को जलाया, एक को ऐसे ही रहने दिया। समूह वन की क्रिया के फलस्वरूप भौतिक परिवर्तन हुआ, जबकि समूह सेकंड की क्रिया के फलस्वरूप पदार्थों में रासायनिक परिवर्तन। भाई जला लिया ना हमको, तो उसमें केमिकल चेंजेस भी हो गए। समूह वन द्वारा प्राप्त सामग्री दो पदार्थों का मिश्रण है, दिए गए पदार्थ लोहा और सल्फर है, ठीक है, ओनली बस मिक्स किया हमने, कुछ नहीं किया उसमें, ठीक है, वो ऐसे रिएक्ट करने से रहे। मिश्रण का गुण उन दोनों मिले हुए तत्वों के गुण के समान है, बिल्कुल सही बात है। समूह सेकंड द्वारा प्राप्त सामग्री जो है वो यौगिक है, ठीक है, हमने जैसे उसे जलाया तो वो यौगिक में परिवर्तित हो गया। दोनों तत्वों को तीव्रता से गर्म करने पर हमने यौगिक पाया, जिसका गुण मिले हुए तत्वों से पूरी तरह भिन्न था। भाई केमिकल चेंजेस हो गए ना उसमें, तो उन दोनों से उसका कोई मतलब ही नहीं रहा, अब वो नया यौगिक बन गया, ठीक है। यौगिक का संगठन पूरे पदार्थ में समान है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, संगठन पूरे में समान है। पानी के मॉलिक्यूल हैं, आप गिलास के नीचे देखो, तले में, गिलास के ऊपर देखो, ऊपर वाली लेयर, सभी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की मात्रा समान रहेगी, वाटर का जो केमिकल फॉर्मूला है वो सेम रहेगा, ठीक है। हम यह भी देख सकते हैं कि यौगिक की बनावट और रंग भी सभी स्थानों पर समान है, बिल्कुल सही बात है, यौगिक बन गया ना। इस प्रकार संक्षेप में हम पदार्थ की भौतिक और रासायनिक प्रकृति को निम्न आरेख द्वारा व्यवस्थित कर सकते हैं, ठीक है। तो उससे पहले अपन देखते हैं मिश्रण और यौगिक। तत्व या यौगिक केवल मिश्रण बनाने के लिए मिलते हैं, सही बात है, किंतु किसी नए यौगिक का निर्माण नहीं करते, ठीक है। मिश्रण में सिर्फ क्या करेंगे वो, मिश्रण मतलब मिलने के लिए, एक साथ रहने के लिए वो करेंगे, एक दूसरे में मिल नहीं जाएँगे, ठीक है। और फॉर एग्जाम्पल देख लो, पति पत्नी होते हैं, वो अलग अलग होते हैं, ठीक है। मिलने से क्या है, एक बच्चा होता है, तो वो जो होता है वो यौगिक समझ लो आप उसे, ठीक है, वो उन दोनों का रूप है, उन दोनों का रूप है, और ये दोनों भी अलग अलग है, बस हाँ साथ रह रहे हैं, पर इन दोनों का अलग अलग रूप है। लेकिन ये जो बीबी है वो यौगिक होता है, ठीक है। अजीब सी स्ट्रक्चर बन गई है, मैं इसे हटा देता हूँ अभी, नहीं अदरवाइज लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। तत्व क्रिया करके नए यौगिक का निर्माण करते हैं, ठीक है, नए यौगिक का निर्माण हो गया, फॉर एग्जाम्पल बेबी, ठीक है, नए यौगिक का निर्माण हो गया, क्रिया करके कर रहे हो। मिश्रण का संगठन परिवर्तनीय है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, संगठन जो होता है वो परिवर्तनीय है। नए पदार्थ का संगठन सदैव स्थायी होता है, ठीक है, नया पदार्थ बन गया ना। मिश्रण उसमें उपस्थित घटकों के गुणधर्मों को दर्शाता है, भाई जितने भी घटक होंगे उसमें उन सभी गुणधर्मों को दर्शाएगा मिश्रण जो होगा, ठीक है। नए पदार्थों के गुणधर्म पूरी तरह से भिन्न होते हैं, बिल्कुल सही बात है भाई। एक्चुअली क्या हस्बैंड वाइफ है, वो अपने अपने उनकी जैसी उनकी परवरिश हुई है बचपन से जैसे भी, तो वो अपने अपने गुणों को दर्शाएँगे, ठीक है। लेकिन जो उनका बेबी होगा वो उन दोनों के मिले जुले गुणधर्म को अपनाएगा वो, ठीक है, उनको दर्शाएगा वो, तो पूरी तरह से भिन्न होंगे, मतलब इन दोनों का मिला जुला होगा, सॉरी भिन्न क्यों होगा यार, और ये मिक्स वाला दर्शाएँगे, ठीक है।
घटकों को भौतिक विधियों द्वारा सुगमता से पृथक किया जा सकता है, बिल्कुल सही बात है भाई। जैसे गेहूं है, ठीक है, गेहूं को अपन साफ करते हैं माता बहनें, तो क्या करती है उसमें जो कुछ भी होता है, भूसा होता है, कंकड़ वगैरह होते हैं, उनको बीन के अलग कर देते हैं, ठीक है, चावल हो गए, दाल हो गई, इन सब में से अलग करके, तो भौतिक विधि द्वारा अलग किया जा सकता है। जो यौगिक होते हैं, घटकों को केवल रासायनिक या वैद्युत रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा या रिएक्शंस द्वारा ही अलग किया जा सकता है, ठीक है। अब यौगिक जो है उनको अलग करने के लिए भाई फिजिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल जो है विधि या मेथड काम नहीं आएगा, उसके लिए केमिकल मेथड की जरूरत होती है, ठीक है। पदार्थ, पदार्थ जो होते हैं वो तीन अवस्था होती है, ठोस, द्रव और गैस, ठीक है। उसके अलावा और भी कंडीशन होती है, हमने बात की थी पांच तरह के, प्लाज्मा, बोस आइंस्टाइन, बोस आइंस्टाइन वगैरह, ठीक है। पदार्थ जो होते हैं वो दो प्रकार में डिवाइडेड होते हैं, एक होता है शुद्ध पदार्थ, दूसरा होता है मिश्रण, ठीक है। शुद्ध पदार्थ जो होते हैं वो अगेन दो भागों में डिवाइड होते हैं, पहला होता है तत्व, ठीक है, सरल पदार्थों में विभक्त नहीं किया जा सकता। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन है, इसको और ज़्यादा आगे डिवाइड नहीं किया जा सकता। फॉर एग्जाम्पल हो गया कॉपर, ऑक्सीजन, लोहा, हाइड्रोजन, पारा एक्सेट्रा, ठीक है। यौगिक जो होते हैं उनमें नियत संगठन होता है। नियत संगठन के दिशा जो पानी का जो वो है फार्मूला वो एच टू ओ, वो पानी का फार्मूला एच टू ही रहेगा, कभी भी ये S three O, H O, H O two ये कभी नहीं होगा। पानी का फार्मूला हमेशा एच टू ओ ही रहेगा। रासायनिक या वैद्युत रासायनिक प्रकृति प्रतिक्रिया द्वारा घटक तत्वों में विभाजित किया जा सकता है या विघटित किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल पानी को हम केमिकल रिएक्शंस के द्वारा, केमिकल उसके द्वारा H plus O H minus में तोड़ा जा सकता है, ठीक है। एग्जाम्पल इसके जल हो गया, मीथेन हो गया, नमक हो गया, चीनी हो गए, ठीक है, एक्सेट्रा। मिश्रण की बात की जाए तो मिश्रण जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, पहला होता है समांगी मिश्रण, दूसरा होता है विषमांगी मिश्रण, ठीक है। समांगी मिश्रण मतलब समान संगठक होते हैं उसमें, ठीक है। दूसरा विषमांगी असमान संगठन। उदाहरण के लिए इसमें देखिए जल में चीनी मिलाई, मिक्स हो जाएंगे अच्छे से ना, फिर हर एक कोने पे कहीं से भी आप टेस्ट करो पूरे पानी में चीनी का टेस्ट आएगा। जल में नमक हो गया, बिल्कुल सही बात है, कार्बन डाइसल्फाइड में सल्फर हो गया, ठीक है, ठीक है। जल में अल्कोहल हो गया, ठीक है, पानी में दारू मिलाओ, दारू में पानी, अल्कोहल मिलाओ, जो भी, वो पूरी दारू बन जाती है। वैसे थोड़ी पानी अलग दारू अलग नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता, तो मिक्स हो जाती है, समांगी मिश्रण हो गए, समान हो गए वो। असमान घटक की बात की जाए तो बालू तथा नमक, ठीक है, नमक और मिट्टी का क्या मेल है, कुछ नहीं है। चीनी और नमक हो गई, कोई मेल नहीं है। लकड़ी हो गई, रक्त हो गया, तेल में जल हो गया, पानी में जल मिलाओगे, सॉरी तेल मिलाओगे ना, अलग लेयर रहेगी भाई, तेल अलग रहेगा, पानी अलग रहेगा, आप देख सकते हो इस चीज़ को, ठीक है। तो चलिए आपका चैप्टर कंप्लीट होता है, फिलहाल के लिए इतना ही। आपने क्या सीखा और क्वेश्चन आंसर इसकी हम अगली वीडियो में करेंगे।